इलोन चाचा, नासा, अपनी इजरो और दूसरे स्पेस एजन्सिस में एक प्लैन जरूर कौम आने अगले 20-30 सालों के लिए कि शायद हम मार्स पे यूमन्स को लैंड कर सके और एक पर्मनेंट बेस बना सके अब यहां हमें जरूर एक घर जैसा कुछ बनाना पड़ेगा अब शूर एक ओव्यस तरीका है हम धर्ती से कोर जैसा कुछ बनाएं वहां लैंड करें और उस कोर के उपर मिट्टी वगएरा डालते तक ही रेडियेशन प्रोटेक्शन वगएरा मिल जगे पर देखो धर्ती से कुछ भी मार्स तक लेकि जाना एस्पेशले मार्स के सरफेस तक लेकि जाना बहुत एक्सपेंसिव है पैसो से भी फ्यूल से भी फिजिक से भी कितना ही ले सकते हो तो हमें वो करना होगा वो मतलब क्या ISRU मतलब in-situ resource utilization मतलब जहां आप जा रहे हो उस जगह के जितने हो सके resources इस्तमाल करो ताकि धरती से हमें कम सामान लाना पड़े बस minimum minimum चाहिए हम ला सकते हैं अब मार्स पर घर बनाने के तो अलग-अलग तरीक है जैसे एक हुआ laser sintering आप laser जो 3D printing के होते हैं उससे इस्तमाल करके मार्स की मिट्टी melt कर सकते हो और एक structure बना सकते हो दूसरा हुआ जो आपने common देखाई होगा NASA funded जो प्रोजेक्ट था जिसमें बड़े 3D printer का इस्तमाल क सब्सक्राइबर हो तो आपको याद है मैं डॉक्टर आलोग को विजट किया था जब उन्होंने मून ब्रिक्स का पेपर पब्लिश किया था और दिखाया था न्यूज में आपने देखा होगा तो वही concept को आगे बढ़ानी के लिए यह मार्स की मिट्टी को लेके तो पहला क्वेशन होगा कि यह मार्स की मिट्टी इन्हें मिली कहां से देखो इतने सालों में नासा की इतने सारे रोवर्स लैंड वगेरा कर चुके है सर्फेस पे मार्स तो हमें कुछ एरस की अच्छे आइडिया है composition की कि क्या है मार्स की मिट्टी में इस case में आप जो देख रहे ह जाते हैं क्या spec है वगेरा है आपको यह पढ़ना है तो डीटेल पेपर है जो आपको left lower left में नंबर आया होगा वह नंबर डिस्क्रिप्शन में फॉलो करो reference नंबर है और फिर आप पढ़ सकते उस पेपर को यह पर्टिकुलर वाला अलोक सर का एक फ्लॉरिडा के लैप से है अब मून ब्रिक की केस में केसे था वह बैक्टिरिया यूज के थे ब्रिक्स बनाने को ताकि मून के मिट्टी एकदम हाड हो जाए बैक्टिरिया के मदद से और वह फिर ब्रिक बन जाए उसका प्रोसेस का नामते है M.I.C.P. आनि Mineral Induced Calcite Precipitation या Biomineralization भी बोल सकते हो अब उन्होंने सेम से साथ करने देखा कि आप वं मिट्टि लो, बैक्टिरिया को डालो, बैक्टिरिया का फूड यानि यूरिया प्लस अधर स्टफ और उसे रियाक करने दो पर ये प्रोसेस फेल हुआ MARS के मिट्टि के केस में क्यों कूंकर अगर आप MARS के मिट्टी को द तो यह problem solve हो जाती है और जिस वे में यह process old process से compare करो तो यह काफी flexible है मतलब आप इसे मार्स की मिक्टी लो उसका food वगेरा डालो और एक slurry type of बना दो और फिर cast करो यानि उसे ऐसे molds में पोर करके उसे करो और फिर आप किसी भी शेप का brick बना सकते हो अगर आपको लंबा brick चाहे तो लंबा छोटा चाहिए तो छोटा इस brick की जो currently इस तरहिंत मार्स वाले की वह करीब less than one fourth of हमार जो नॉर्मल लीटे होते उससे है पर इंप्रूवमेंट चल रहे आलरेड़ी इंप्रूवमेंट ह करेंगे टेस्टिंग करने के लिए वह एक सिम्यूलेटर काइंड ऑफ बना रहे जो एंवार्मेंट को सिम्यूलेट करेंगा नहीं उसका सरफेस टेंप्रिचर कितना कार्मन डॉकसाइड और दूसरे जो है एंवार्मेंट उसका मार्स का एक्मोस्फेरिक कॉम्पोजिशन वह सिम्यूलेट करेंगा ताकि वह देख सके कि मार्स के एक्चुल अट्मोस्फेर में कैसे ब्याइव कर सकता है यह तो मैंने अपने डिस्कॉर्ड में डाला था कि मैं इसके उपर अलग नेक्स्ट वीडियो बना रहा हूं तो एक कॉमन क्वेस्टन है कि हम इसे क्ले की तर हो जाएगी वह क्ले नहीं बनेगी क्ले का कॉम्पोजिशन अलग है केमिकल कॉम्पोजिशन प्लस क्ले जो होता हो बहुत ज्यादा फाइन होता है यह मिट्टी बहुत कोर्स थी तो हां अगर आपको मेरे इस प्राइविट डिस्कॉर्ड का एक्सेस चीए तो बस हिंजे भारत